नमस्कार हमारे वीडियों वक्त सौरत ते हमारे पास एक LED आया है यह 50W का LED है यह फॉल्ट हो गया था इसको हम रिपेर करेंगे यहां पर हम इसको टेस्ट करेंगे पहले तो यह बोल लाए थे जो इसको अनर है कि यह फॉल्ट है जल नहीं रहा और इसमें देखेंगे क्या फ करते है श्ली सारे दिरेज दिरेज को हम इस्कूइब कर लेंगे पर इसमें पीसीभी इसी LED के प्रिंट सर्कूट पर ही PCB होता है PCB इसके अलक्सी नहीं ड्राइवर यूज़ वहता है देखेंगे इसका यह लेंस है इसमें लेंस है और यह प्रोटेक्टर कभाए है इसको और यहां पर एक आपको दिख रहा होगा यह एक ब्रिज टेक्टिफायर फीजबर रेजिस्टर है यह ब्रेक हो जाता है और यहां पर एक माइक्रो कंट्रोलर है सारे जो एलेडियां है उनको कंट्रोल के लिए यह बहुत थी नैनो टेक्ट अडवास आगया स्टिंग यह जो पिछे आईरन है यह एक ट्सिंग का काम करता है और यह प्लेट भी है उसका तो अलग रग देते हैं अब इस पर काम देखिए यहां पर प यह वर्क करता है इसका बोल्टेज वन सेवेंटी यह सेवेंटी मतलब साट बोल्ट रता है डीसी पर इसमें शॉक भी लग सकता है तो इसको ध्यान देकर टेस्ट करिएगा यहां अब हमको देख रहे हैं यह दोनों खराब है अब इसको मल्टिमीटर से बार चेकर करें कर अब मल्टिमीटर को कंटिन्यूटि मोड में लगा दे बाध यहां पर अगा मूलीट मेर को देख देरा है इसको हम टेस्ट कर लेंगक कोई भी अलेडी पर लेशिये ंश्के मलेड मेल यह लीडी जादे वॉखी है इस लिए यह लगव नहीं करेंगे मुल्टी मीटर में कम बाट की LED ग्लो कर लेती है अब जो सॉट भी है वो भी नहीं करेगा इसका टेस्ट करने का एक ही तरीका है आपको इसको सिरीज में पहले तो लगा लेना होगा लैंप को LED को सिरीज में LED को लगा ले फिर इसको Ampere Mode में डाल सकते हैं में LED जो खराब है पहले इसको टेस्ट कर लेंगे देखिए यह दूनों पैलर में है एक भी अगर यह एक भी कनेक्ट होगा तो जलेगा अगर पिसी भी कंट्रोलर से फाल्ट होगा तो आपको इसको चेंज ही कर देना है क्योंकि यह मार्केंट नहीं मिलता अगर बिज एक् सबक्राइब करेंगे में जल नहीं रहा है मुथ जल नहीं रहा है तो इसका मतलब वारास तो ऐसरा लगा नहीं है यह को और पाल्ट हो सकता है बट इसको जलना चाहिए इसको एसी पर फिट कर लिए देखें यह जो जल नहीं रहा है यह अब किसी पर रहना चाहिए कोई दिक्कत नहीं है आखिर मारा ब्रोकेन हो गया है यह देख सकते हैं इसे मल्ट्वेटर्स निकल गया है कोई प्रॉब्लम नहीं इसको हम पहले तो अब तेस्ट करेंगे यह देख सकते हैं याध कि यह बन गया है कितना यह बताएगा यह जो है 1.1 एमप्या ले रहा है और PCB पूरी ओके है ग्लो कर रही है वही दो जो component है स्वरी LED है वह हमारा LED दोनों खराब है उसके लिए हमको अब यह दोनों जो आपके LED बर्न हो गया है उन LED ओको लगाने के लिए उन LED ओको लगाने के लिए यहां पर देखिए दो प्रिंट है यह अपके दोनों कॉपर के है यह दिख नहीं रहा कि इस पर पेश्ट एक कोटिंग किया गया है इसको अब इस क्रूड्राइवर या किसी स्क्रब जाएं या किसी भी चीज से स्क्रब कर ले स्कैच कर ले और है आपर एक और स्क्रैच कर ले स्क्रेच करने के बाद इस पे तोड़ा सा इसक्रेच के बाद तोड़ा सा सोल्डिंग होज तोड़ा सा दीजिएगा और यह दूनों प्रेच करा दीजिए मतलब शोल्डिंग को लेगा इसको थोड़ा सा बहुत थोड़ा से यूज किए इसके बाद शोल्डिंग आइडन से इसको सोल्डिंग होजागा इसको स्टाफ कर देगा अब हम में लेंगे एक है यहां पर 1.1 ओम का है नहीं से क्रस्ट expenditure के channel यहां पर एक यह यहां पर यदेड कर देद हैं गिस सीटाफ के है जोड़ा नाज लोड़ पड़े है इसके लिए हम उसको लगातेंगे यह लगने बार नहीं काट देंगे अब इसे टेस्ट करेंगे टेस्ट लेंप से देखिए यह जो है यह अभी ही दिखा रहा है इस अभी आउन हो गया है यह दिस्टेंज बड़ा लगाने का एक रिजन यह है कि जो यह है यह जो है इसके ग्रूप में इसे निकलना चाहिए रिजिस्टेंज को इसक्राब से फोल्ड करना होगा इसमें आए रहां से फिट हो जाए यहां पर देख सकते हैं यह लेजिटर में फिट हो गया यह पर लेग है इसको अब इसको इसको फिट करकर देखाते हैं यहां पर complete हो गया है अब एक बार test time से इसको check कर लेते हैं हमारा LED है जो की LED में क्या होता कि यह LED आपस में broken हो जाने के वज़े से यह जल जाने के वज़े से इसको direct jumper कर देने पर क्या होता है PCV same voltage apply करता है और जो सभी LED है उसमें से जो लोड है वो लोड सभी LED आपर बढ़ जाती है और इस बढ़ने के वज़े से और भी LED जल जाती है जिसके कर आप एक jumper की जगा इसके वाटेज को पता कर कर रजिस्टर लगाते है वैसे तो इसका वाटेज लंसम 50 ओम का रजिस्टर लगना चाहिए बट यह क्या होता है कि इसमें फाल्तू का आपका जो इनर्जी है लॉस होगा इसलिए फ्यूजबर रजिस्टर लगा के आसानी से मार्केट में मिलता है उसको लगा के आप यूज़ कर सकते हैं जाखेज़ बगा के आपके आपके दो गगा सकते हैं